Hi guys, welcome back to another video of koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट्स लेके आ चुका हूं pi network की तरफ से। सबसे पहले हाइलाइट्स को कवर करते हैं। प्रमोशन एंड एडवर्टाइजमेंट के बारे में आप सभी को पता चलेगा कि अभी हाल फिलहाल के अंदर क्या चल रहा है इंटरनेशनल लेवल पे। अपग्रेड यूज़र लेवल, आप सभी अपग्रेड कर सकते हो अपने यूज़र लेवल को, किस तरीके से करना है प्रॉपर बताऊंगा। पाइचन मॉल के बारे में आप सभी को पता लगने वाला है और पाइचन मॉल के अंदर नए नए और एक आधे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स आ चुके हैं जहां पे नए नए प्रोडक्ट्स को लिस्टेड किया जा रहा है। और जो टॉप की कंट्रीज़ हैं, इंडिया हो गया या आउटसाइड कंट्रीज़ हो गया, वहां पे क्या चल रहा है पाइचन मॉल को लेके वो भी आपको पता चलेगा। टेन इंपॉर्टेंट थिंग्स बताने वाला हूँ pi network के बारे में जो आपको अदर क्रिप्टो करेंसीज के अंदर नहीं देखने को मिलती, जिस वजह से pi network इतनी यूनिक क्रिप्टो करेंसी है। तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखोगे तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आएगी। और एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख रहे हो, यहाँ पे एक लाइन लिखी गई है, we are the Pi Network vanguard. तो यहाँ पे आप देख पाओगे जितने भी लोकल पाइनियर्स हैं वो बीच पे आके pi network के प्रमोशंस कर रहे हैं। ये अलग अलग कंट्रीज़ का है जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। और किसी एक स्पेसिफिक कंट्री के अंदर pi network का प्रमोशन नहीं हो रहा, हर कंट्री के अंदर हमें देखने को मिलता है। जो भी तरीका होता है प्रमोशन का वो सभी तरीके यूज़ किए जाते हैं। इसी वजह से pi network की जो फैन फॉलोइंग है डेली बेसिस पे बढ़ती जाती है। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। There is also a Pi map product here, does anyone know about it. तो यहाँ पे आप सभी को अभी रिसेंटली पाई जैसे गूगल मैप है उस तरीके से आपका यहाँ पे पाई मैप देखने को मिल रहा है जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। और ये 10 मार्च को लॉन्च हो जाएगा, जिसमें आप सिंपली सर्च कर पाओगे जो भी आपके नियर कोई भी शॉप होगी pi network की जहाँ पे 100% पाई की पेमेंट को एक्सेप्ट किया जा रहा है, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस टाइप का कुछ इंटरफेस आप सभी के सामने होने वाला है। तो कहीं ना कहीं pi network अभी और ऐसी एक्साइटिंग एप्लीकेशंस आप सबके बीच में, हम सबके बीच में लाने वाला है। अब हम चलते हैं अगले अपडेट की तरफ जो कि पाई ब्रिजेस की तरफ से आ चुका है। और यहाँ पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं किस तरीके से आप सभी अपग्रेड कर सकते हो अपने लेवल को, वो भी पाई ब्रिजेस के ऊपर। तो यहाँ पे कुछ फोटोज़ है उसके थ्रू मैं आपको समझा देता हूँ। तो आप सभी के सामने इस टाइप का कुछ इंटरफेस आएगा, ठीक है। प्रोफाइल आइकन आपको देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करोगे, my profile पे आपको जाना है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप जाओगे तो आपके सामने अपग्रेड का ऑप्शन आएगा, ठीक है। आपका यहाँ पे फुल नेम वगैरह शो कर देगा, कब आपने ज्वाइन वगैरह किया, सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स वगैरह आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपग्रेड पे करना है और यहाँ पे अलग अलग सब्सक्रिप्शन है। यहाँ पे दो हज़ार पाई भी है और नीचे चार हज़ार पाई भी है, जिस पे भी आपको करना है। वी आई पी वन है, वी आई पी टू है। और ड्यूरेशन की बात करें, टाइम ड्यूरेशन की, तो यहाँ पे थ्री सिक्सटी फाइव डेज हमें देखने को मिलता है। टॉप अप कैपेसिटी यहाँ पे आप देखोगे तो आप सभी को एक हज़ार पाई के आसपास के देखने को मिलेगी। और जो विड्रॉल कैपेसिटी है वो एक हज़ार सौ pi के आसपास की है, ठीक है। और उसके साथ हम बात करें वी आई पी टू की, तो यहाँ पे जो टॉपअप कैपेसिटी है वो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन से लेके एक हज़ार pi के आसपास है। और यहाँ पे जो विड्रॉल कैपेसिटी है वो हमें सत्रह सौ pi के आसपास देखने को मिलती है, जो कि यहाँ पे ज़्यादा है, ठीक है। तो V I P one, V I P two के हिसाब से जिसमें भी आपको करना है, सिंपली आपको उस पर अपग्रेड पे क्लिक करना है। अपग्रेड पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने आपने जो भी पैकेज सेलेक्ट किया होगा उसके सामने ओके का ऑप्शन आएगा एंड then आपका ये फाइनली कंप्लीट हो जाएगा। अब हम चलते हैं अगले अपडेट की तरफ, जो कि डोरिस इन pi की तरफ से आ चुका है। और यहाँ पे आप सभी देखोगे लिखा गया है कनाडा के अंदर भी pi network की नई नई शॉप्स वगैरह ओपन हो चुकी है और इजीली आप इसको फाइंड कर सकते हो। और ये ऑनलाइन में भी आपको देखने को मिलता है, जो कि pi network के ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, ई pi मॉल करके, pi चैन मॉल करके, ठीक है। और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आप सभी को इसकी प्रॉपर पेमेंट्स वगैरह देखने को मिलती है। अब मैं कुछ आपको फुटेजेस वगैरह भी दिखा दूँ, तो यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख पाओगे अलग-अलग जो ब्रांड है उनके साथ भी मिलकर काम कर रहा है और इनके खुद के भी जो मर्चेंट्स वगैरह हैं, प्रोडक्ट्स वगैरह हैं, वो भी हम देख पाते हैं, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप देखोगे ये इंडोनेशिया से अपडेट आ चुका है और यहाँ पे बार्टर सिस्टम बेसिकली स्टार्ट है। डिफरेंट डिफरेंट आपको यहाँ पे प्रोडक्ट्स देखने को मिलेंगे जिनकी पेमेंट ओनली ओनली pi के अंदर की जा रही है और प्रॉपर सभी लोग इस चीज़ की वीडियो फुटेज पोस्ट कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, जो भी इनको एक्सपीरियंसेस मिल रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक वीडियो फुटेज भी पोस्ट की गई है pi मॉल करके, इसको भी ओपन करके मैं आपको दिखा दूं कि किस टाइप का यहाँ पे आप सभी के सामने इंटरफेस।
तो दोस्तों ये वीडियो ओपन हो चुकी है, इस टाइप का आप सभी के सामने इंटरफेस आएगा और यहाँ पे कैटेगरी वाइज आप सभी को प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं और जो भी आपको सर्च करना हो प्रोडक्ट वो आप इजीली यहाँ पे सर्च कर सकते हो लोकेशंस के बिहाफ पे, ठीक है। यहाँ पे चाइनीज़ करके सिंप्लीफाई कर रखा है तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है, ठीक है। और यहाँ पे जो भी आप प्रोडक्ट सर्च करोगे, जैसे कि इन्होंने कोई सीड्स वगैरह सर्च किया है तो वो देखने को मिलता है, उसके साथ और भी डिफरेंट आइटम्स है और उसके सामने यहाँ पे आप सभी को प्राइसिंग भी देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आप pi के अंदर प्राइसिंग भी देख सकते हो, ठीक है। और ये अभी लिमिटेड लोकेशंस के अंदर स्टार्ट है, ठीक है। वहाँ पे जाके आप इसकी बाइंग वगैरह कर सकते हो। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। यहाँ पे बताया जा रहा है फिफ्टी जो कंट्रीज़ हैं उसके अलग-अलग कौन मेंबर्स हैं जो एडमिन हैं जो प्रॉपर तरीके से मैनेज कर रहे हैं। तो यहाँ पे इंडिया में आपको अशोक करके देखने को मिलेंगे और आउटसाइड कंट्री गाना के अंदर अमेरिका करके है, उसके साथ और भी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ हैं यहाँ पे, ठीक है। उन सभी के यहाँ पे शो किए जा रहे हैं, चाइना का कौन है, पाकिस्तान का कौन है, ठीक है। आप स्क्रीन वगैरह पे देख पा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे इनकी मीटिंग्स वगैरह भी होती है जिसके अंदर प्रॉपर तरीके से डिस्कशंस वगैरह भी होते हैं कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। और इनकी यहाँ पे एक एप्लीकेशंस वगैरह भी आ चुकी है टैमू करके, जैसा कि आप स्क्रीन पे देखोगे ये नई एप्लीकेशन है और यहाँ पर भी नए नए जो प्रोडक्ट्स हैं pi network के वो लिस्टेड किए जा रहे हैं। और e Pi mall in Africa, Africa के अंदर भी आप देखोगे वहाँ पे जो वेबसाइट है उस पर भी ये नई नई चीज़ें ऐड ऑन की जा रही है। स्क्रीन पे आप सब कुछ देख पा रहे हो, जो भी मैं आप सभी को बता रहा हूँ वो स्क्रीन पे साथ साथ दिखाता भी जा रहा हूँ। और फिजिकली जो इनके प्रमोशंस वगैरह है, बार्टर सिस्टम्स हैं, वो भी हम देख पाते हैं।
अब हम बात करने जा रहे हैं दस ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि pi network के साथ है और कोई क्रिप्टो करेंसी के साथ आपको ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता। इसी वजह से pi network अपने आप में बहुत ज़्यादा यूनिक हो जाती है और pi network पूरे ग्लोबल लेवल पे पहुंचना चाहता है और धीरे धीरे करके ये पहुंच भी रहा है और इसने कोई भी ऐसी कैटेगरी नहीं छोड़ी जहाँ पे pi network की पेमेंट्स ना होती हो। आप कहीं पे फ़ोन की पेमेंट देखोगे या कहीं पे नेसेसरी प्रोडक्ट्स की पेमेंट देखोगे या एक्सपेंसिव चीज़ों के देखोगे या कोई भी सर्विसेज के देखोगे, हर जगह आपको pi network की पेमेंट्स के अभी के टाइम में प्रमोशंस और बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट और प्रूफ देखने को मिल जाते हैं जो हमारे वीडियोस के थ्रू या सोशल मीडिया पे आप भी जाके चेकआउट कर सकते हो। अब हम 10 पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं जो pi network के अंदर है। सबसे पहले बताया जा रहा है I have never seen a crypto project that is so revolutionary and with noble objectives, it's layer one blockchain that serve all purposes. तो यहाँ पे आपको पता है कि pi network एक ब्लॉकचेन पे काम करता है और इनकी खुद की ब्लॉकचेन है और यहाँ पे बहुत ही प्रॉपर तरीके से लेयरिंग की गई है प्राइवेसीज वगैरह को लेके और यहाँ पे हर चीज़ आप देख पाते हो, किसी एक सिंगल चीज़ पे काम नहीं कर रहा, अलग-अलग प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है। सेकंड यहाँ पे बताया जा रहा है qualify like Pi to become the world's money and will be used by everybody. अभी के टाइम में pi network 200 से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर अभी लोग इस चीज़ को माइन कर रहे हैं और अलग-अलग कंट्री के अंदर हम इसके प्रमोशंस और पेमेंट्स प्रूफ देख पाते हैं। और जैसे ही ये ऑफिशियली मार्केट के अंदर आएगा उसके बाद आपको ये और तेज़ी से इसकी स्पीड बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। जब से इसका क्यूआर कोड आया है उसके बाद से स्पीड तो इसकी और तेज़ हो ही चुकी है और जब ये फाइनली लॉन्च हो जाएगा, इसका एक वैल्यूएशन आ जाएगा, उसके बाद भी इसकी स्पीड और तेज़ी से बढ़ जाएगी। अभी ये लॉन्च नहीं हुआ, ऑनगोइंग प्रोसेस में, तब जाके इतना अच्छा खासा इसने इम्पैक्ट क्रिएट कर रखा है। थर्ड पॉइंट है, यहाँ पे बताया जा रहा है I have never seen a crypto that has qualify and potential like Pi Network to become a medium for bridging sovereign CBDC that is Pi can become a super sovereign currency. जैसा कि आपको पता है कि pi network की जो KYC है ये क्रूशियल है और ये एक तरीके से एक इम्पॉर्टेंट भी है सभी को कंप्लीट करना, ठीक है। अगर pi network चाहता है सबकी KYC ऐसे ही वेरीफाई कर दे तो वो एक दिन के अंदर हो जाएगा, क्योंकि जितने भी उनके पास फॉर्म आएगा वो सबको एक्सेप्ट कर लेगा। बट वो ये चाहता है कि रियल जो पाइनियर्स है उनके अकाउंट्स को वेरीफाई किया जाए, जितने भी स्कैमर्स और फ्रॉडर्स हैं उनके अकाउंट को वेरीफाई ना किया जाए। इसके पीछे एक दो कारण है। पहला तो ये है कि आपने जितने pi कॉइन्स को माइन कर रखा है उससे कहीं ज़्यादा स्कैमर्स के अकाउंट में pi कॉइन्स को माइन कर रखा है उन्होंने, और उनके पास एक अकाउंट नहीं है, ऐसे बहुत सारे अकाउंट है। और pi network का जैसे ही स्टार्टिंग में मान के चलो कम वैल्यूएशन भी आता है और धीरे धीरे करके उसका वैल्यूएशन बढ़ता है, तो सबसे ज़्यादा जो मार्केट ऑन करेंगे वो स्कैमर्स करेंगे और सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट होगा वो स्कैमर्स को होगा और pi network को भी जो ऑफिशियल कंपनी है जो भी है उसको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला उतना, क्योंकि ज़्यादातर कॉइन्स उनके पास है, ठीक है, वो कंट्रोल कर रहे हैं मार्केट के वॉल्यूम को।
समझ में आ रहा है? एक तो ये चीज़ है और दूसरी ये है कि अगर उनको किसी भी कंट्री के अंदर इस चीज़ को वैलिड कराना होगा सीबीडीसी के थ्रू, क्योंकि सीबीडीसी के थ्रू हम लीगल करेंसीज़ के अंदर मतलब एक तरीके से अपनी इन्वेस्टमेंट को चालू कर सकते हैं। जो लोग डरते हैं क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से, तो वो लोग गवर्नमेंट के साथ मिलकर काम कर सकते हैं। गवर्नमेंट के साथ मिलकर मतलब कि गवर्नमेंट जिस चीज़ को लिस्ट कर रही है उसके अंदर हम पैसा लगा सकते हैं। जैसे कि शेयर मार्केट के अंदर निफ्टी फिफ्टी के अंदर हमें फिफ्टी टॉप के शेयर्स देखने को मिलते हैं। इसमें क्या होता है कि आपका प्रॉफिट होगा बहुत ज़्यादा अगर आप अच्छे से इन्वेस्टमेंट करते हो तो रिसर्च करके, या आपका लॉस हो सकता है बहुत ज़्यादा, ठीक है, ठीक है, नॉर्मल भी हो सकता है। बट यहाँ पे जो कंपनी भागने के चांसेस है वो आपको ना के बराबर देखने को मिलते हैं। बट क्रिप्टो करेंसी वाले जो दुनिया है इसमें क्या होता है कि ये सेंट्रलाइज बेसिकली है ही नहीं, ये डिसेंट्रलाइज है, तो यहाँ पे फ्रॉड के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए जो लोग नए हैं, जो लोग सीबीडीसी से शुरू करना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ पे तो गवर्नमेंट प्रॉपर वेरीफाई करके ही क्रिप्टोज को लिस्टेड करेगी ना, तो सेम तरीका उन्हीं क्रिप्टोज को लिस्टेड कर पाएगी गवर्नमेंट जो प्रॉपर तरीके से वेरीफाइड होंगे। तो इसीलिए pi network हर तरीके से आपकी केवाईसी को अच्छे तरीके से वेरीफाई करता है, जिसकी वजह से फ्यूचर में वो हर कंट्री के अंदर इस चीज़ को वैलिड कर पाए, क्योंकि उसके पास ऑफिशियल प्रूफ्स भी होंगे ना कि हाँ हमने जितने भी पाइनियर्स को यहाँ पे लिया है सबके अच्छे तरीके से केवाईसी वेरिफिकेशन करी है, तो ये बहुत एक सॉलिड प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ पॉइंट है, यहाँ पे बात की जा रही है a project core team that just concentrate on working toward its goal. Pi network अभी प्रॉपर तरीके से अपने गोल्स पे काम कर रहा है, जैसे हैकथन पे काम कर रहा है, यूटिलिटीज़ पे काम कर रहा है, ठीक है, और इंटरनल बहुत सारी चीज़ें कर रहा है। ये आउटसाइड जो प्रेशर्स है उसको अभी एक तरीके से नज़रअंदाज कर रहा है। जैसे हम बात करें कि ओपन मेननेट क्यों नहीं आ रहा, जल्दी से ओपन मेननेट आ जाना चाहिए। बहुत सारी क्रिप्टो करेंसीज ऐसी हैं जो pi network के बाद आई थी, जो कि प्रूफ ऑफ स्टेक टेक्नोलॉजी मतलब फ़ोन से माइन की जाती है, बट उन्होंने लॉन्चिंग कर दी, इन्होंने क्यों नहीं लॉन्चिंग करी जबकि सबसे पहली क्रिप्टो करेंसी थी। तो ये अभी अपने जो गोल है उस पर काम कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे सिंपल ये स्टेटमेंट को कवर किया जा रहा है। फिफ्थ पॉइंट है, I have never seen a crypto project that is untempting by ICO for quick money. बहुत सारे क्रिप्टोज ऐसे होते हैं जो स्टार्टिंग में अपने एयर ड्रॉप्स वगैरह को लॉन्च कर देते हैं, ठीक है, और वो कंपनी से मतलब सॉरी आउटसाइड जैसे ही वो कॉइन को लॉन्च कर देते हैं उसके बाद वो पैसे रेस करते हैं कि आप हमारे प्रोजेक्ट के अंदर ज्वाइन करो, पैसा लगाओ, और जैसे ही ये ऑफिशियली लॉन्च होगा आप सबको बहुत सारे बेनिफिट होंगे। तो pi network बेसिकली ऐसा कुछ नहीं कर रहा, वो कोई भी पैसा आपसे कलेक्ट नहीं कर रहा, वो बेसिकली फ्री का प्रॉपर है कॉइन, ठीक है। और सिक्स जो पॉइंट है, I have never seen a crypto project that is vibrant community that is no match by other crypto projects. तो आप सभी ने मार्केट के अंदर बहुत सारे और क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स को देखा होगा, ठीक है, उन सब में pi network सबसे स्पेशल है। इसी वजह से आप देखोगे इसकी रैंकिंग की बात करें, फैन फॉलोइंग की बात करें, या pi network किसी एक स्पेसिफिक चीज़ पे काम नहीं करता। पेमेंट की बात करें तो पी टू पी आप यहाँ पे देखते हो, ठीक है, N F T, metaverse, gaming, DAO, PiChain mall और भी छत्तीस टाइप की चीज़ें आप यहाँ पे देख पाते हो। ये होटल्स वगैरह के अंदर भी आपको सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जो कि पाइटो सर्विसेज आप सभी देख पा रहे हो। और ऐसा नहीं मैं बोलूँगा कि हर जगह ये हंड्रेड परसेंट कर रहा है, अभी ये स्टार्टिंग है, बट स्टार्टिंग में भी हर जगह आपको कुछ ना कुछ नया देखने को मिल ही जाता है हर एक कैटेगरी के अंदर, जो कि आपको अदर क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स के अंदर ऐसा देखने को नहीं मिलता।
सातवां यहाँ पे है कि 50 मिलियन से ज़्यादा इसके एक्टिव यूजर्स हो चुके हैं, जो कि अदर क्रिप्टो करेंसीज के अंदर भी अभी तक इतने नहीं हैं, ठीक है। मतलब मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो कि अभी तक लॉन्च नहीं हुए हैं और जो लॉन्च हो चुके हैं, ठीक है, वो भी इतने अच्छा खासा यूज़र बेस लेके नहीं जा चुके। आठवां पॉइंट है, I have never seen a KYC process as elaborate as Pi. This mean it is the most qualified crypto to be accepted by government regulators around the world. तो आप सभी को जो मैंने केवाईसी के बारे में बताया था कि कोई भी कंट्री जो है अभी केवाईसी को लेके बहुत स्टिक है, क्योंकि केवाईसी ही एक ऐसी चीज़ है जिससे कि हम क्रिप्टो को कहीं ना कहीं थोड़ा अच्छे से वेरीफाई मान सकते हैं। बाकी जो प्रोजेक्ट काम कर रहा है वो तो अपनी चीज़ें शो करेगा ही, रोड मैप की बात करें, ठीक है, वाइट पेपर की बात करें या अदर चीज़ें हैं वो तो शो करेगा, बट केवाईसी एक बहुत नेसेसरी चीज़ें हैं, ठीक है। और उसके साथ यहाँ पे अलग-अलग कंट्रीज़ अभी ऐसी हैं जो क्रिप्टोज़ को सही तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर रही, उनको लगता है कि इसके अंदर बहुत सारे स्कैम्स हो सकते हैं, ठीक है। और ये चीज़ सही भी है क्योंकि ये सेंट्रलाइज नहीं है तो यहाँ पे हो सकता है। और जो मार्केट के अंदर क्रिप्टो आती है वो अभी के टाइम में आपको प्रॉफिट दे सकती है, ऐसा नहीं है कि वो लाइफ टाइम आपको प्रॉफिट देगी, ठीक है। उसके लिए आप सभी को प्रॉपर एक तरीके से रिसर्च करनी पड़ती है उस क्रिप्टो के बारे में। और दूसरी चीज़ ये भी है कि वो कितनी लीगल है, वो अपने डॉक्यूमेंट्स कितने एक तरीके से गवर्नमेंट को दिखाती है, क्योंकि गवर्नमेंट भी अब क्रिप्टो से बहुत अच्छा खासा पैसा बना रही है, थर्टी परसेंट के आसपास का टीडीएस ले रही है और उसके साथ सीबीडीसी भी आ चुका है और जी ट्वेंटी की जो अभी लास्ट ईयर मीटिंग हुई थी उसके अंदर भी क्रिप्टोज की बात की गई थी। और इतनी बड़ी जो एक्सचेंज है बाइनेंस, वो इंडिया के अंदर बैन है, अभी भी जाके आप चेकआउट करोगे तो आपको देखने को नहीं मिलता प्ले स्टोर वगैरह पे, ठीक है। और बहुत सारी ऐसी बड़ी बड़ी जो कंपनीज थी, एफ टी एक्स का भी नाम आप सबने सुना होगा, जो कि प्रॉपर बैंकरप्ट हो चुकी थी, ठीक है। और सिलिकॉन वैली करके यूएसए के अंदर बैंक था, बैंक भी बैंकरप्ट हो चुका था। लगा लो क्या क्या चीज़ें हो रही है, मतलब बैंक प्रॉपर बैंकरप्ट हो जा रहा है। तो ये जो थोड़ा ये फाइनेंस की चीज़ें होती है ना, ये कहीं ना कहीं उतनी सिक्योर नहीं होती हैं। और जब वो चीज़ गवर्नमेंट के साथ जुड़ जाती है तो जो रेशियो होता है सिक्योरेंस का वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है। बट सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ पे आपकी नॉलेज आती है, आप किस तरीके से किसी भी क्रिप्टो के अंदर या किसी भी शेयर के अंदर, किसी भी कंपनी के अंदर पैसा लगाते हो, बट आपके पास अच्छी नॉलेज है तो आप सही जगह पे पैसा लगा के अच्छा पैसा बना पाओगे, ठीक है। और गवर्नमेंट थोड़ा ये चाहती है कि कुछ लोग जो हैं जो डरते हैं इन्वेस्टमेंट से, तो वो लोग क्या करें कि हमारे साथ मिलके इन्वेस्टमेंट कर लें और हम आपको एक सिक्योरिटी भी देते हैं कि अगर कोई फ्रॉड होता भी है तो हम आपको इतना जो अमाउंट ऑफ क्लेम है आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये श्योरेंस होता है। बट अगर आप इंडिविजुअली ट्रेड कर रहे हो, कहीं पे भी कुछ भी इन्वेस्टमेंट वगैरह कर रहे हो, तो वो अपने आप रिस्क पे करते हो, आप वहाँ पे बहुत प्रॉफिट भी बना सकते हो, बहुत लॉस भी कर सकते हो, ठीक है। और ये सारी चीज़ डिपेंड करती है आपकी नॉलेज पे। और नाइन्थ पॉइंट यहाँ पे बताया जा रहा है, I have never seen a crypto project that already has 3.24 million X followers. तो एक्स पे भी इसके 3.2 मिलियन प्लस फॉलोअर्स हैं, ठीक है। और ये फोर्थ नंबर पे अभी है B T C, B N B और ई टी एच के आसपास आपको ये देखने को मिलता है, ठीक है। मतलब इसकी अभी ये नीचे ही है, मतलब टॉप फाइव के अंदर तो आ ही चुका है, और जो बाकी मीम कॉइन्स है उनसे तो ये ऊपर आ ही चुका है, ऑब्वियसली सी बात है, ठीक है। और दसवां जो पॉइंट है, I have never seen a crypto currency that is being used for bartering all over the world before it's going open mainnet. तो यहाँ पे आपको ये भी चीज़ समझ में आ रही होगी कि इसे, इसकी जो ऑफिशियल लॉन्चिंग है वो हुई नहीं है, फिर भी हमें इसकी बार्टर सिस्टम देखने को मिलता है जिसके थ्रू आप कोई भी प्रोडक्ट को बाय कर पाते हो, वो भी pi coin के बिहाफ पे, समझ रहे हो। और ये जो पहला केस था वो बिटकॉइन के साथ हुआ था, जब बिटकॉइन मार्केट के अंदर आ चुका था उसके बाद डोमिनोज वगैरह ने इस चीज़ की बाइंग वगैरह ओपन करी थी कि आप कोई भी लिमिटेड प्रोडक्ट्स को बाय कर सकते हो बिटकॉइन के बिहाफ पे, ठीक है। वो नया कॉन्सेप्ट था उस टाइम पे, दो हज़ार दस ग्यारह के आसपास की बात है। तो उस टाइम पे नया कॉन्सेप्ट था क्योंकि हम फिएट करेंसी को यूज़ ना करके किसी और करेंसी को यूज़ कर रहे हैं, और उस टाइम पे उस चीज़ को किया भी गया था और बहुत सारे लोगों ने उस टाइम पे रिग्रेट भी किया क्योंकि हमने इतने सारे बिटकॉइन को ऐसे ही वेस्ट कर दिया, क्योंकि आज के टाइम में आप सभी को पता है कि बिटकॉइन की क्या वैल्यूएशन है। तो यहाँ पे बात की जा रही है pi के बारे में, तो pi अभी तक जो लोग माइन कर रहे हैं वो लोग ये ये नहीं बोल सकते कि ये जो हमने माइन कर रखा है बिल्कुल ज़ीरो है, नहीं, अभी जाके आप इसकी प्रोडक्ट्स वगैरह को बाय कर सकते हो पाईचेन मॉल से या ऑफलाइन भी बाय कर सकते हो, डिपेंड करता है आप कौन सी कंट्रीज़ के अंदर हो। बट आप कोशिश करो जितने भी pi कॉइन्स है उसको बचा के रखो, क्योंकि इस महीने नाइन परसेंट से डाउनफॉल में आ चुका है बेस माइनिंग रेट। और pi जो कोर टीम है वो चाहती है कि लिमिटेड pi कॉइन्स रहें और लिमिटेड जो चीज़ रहेगी उसका वैल्यूएशन भी हाई जाने के मोस्टली चांसेस है अगर वो मार्केट के अंदर अच्छी सर्विसेज को देता है तो। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था, I hope आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।